बंधनानि खलु सन्ति बहूनि प्रेम रज्जुकृत बंधन मन्यत। अर्थात बंधन तो अनेकों हैं, पर प्रेम बंधन जैसा कोई बंधन नहीं। इसी प्रेम के वशीभूत होकर राधिका भगवान कृष्ण की सुगंध महसूस करती हैं। उनकी बांसुरी की मधुर ध्वनि सुनकर वन वाटिका में उनको ढूँढने के लिए भटकती हैं, अपने कानों को खरोंचती हैं और जब कृष्ण मिलते हैं तो प्रेमवश राधिका के नेत्र मुस्कुराने लगते हैं और चेहरा प्रेमवश झुक जाता है। तभी तो संत कबीर दास जी ने कहा है, पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए। नमस्कार, Love Infinite चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम इसी प्रेम की चर्चा करेंगे और जानेंगे कि क्या आपकी कुंडली में भी प्रेम विवाह योग है। प्रेम है, लेकिन क्या प्रेम विवाह योग है? तो आइए शुरुआत करते हैं। पांचवें भाव का स्वामी सप्तम भाव में और सातवें भाव का स्वामी पंचम भाव में हो तो प्रेम विवाह योग बनता है। उदाहरण के लिए यदि पांचवें भाव का स्वामी सूर्य सातवें भाव में हो और सातवें भाव का स्वामी शुक्र पांचवें भाव में हो तो प्रेम विवाह होता है। यदि पंचम सप्तम भाव के स्वामी कुंडली में कहीं भी युति बनाए तो प्रेम विवाह योग होता है और यही युति पंचम या सप्तम भाव में हो तो योग प्रबल हो जाता है। सप्तमेश यदि द्वादश भाव में हो या सप्तमेश द्वादश युति कहीं भी बने तो प्रेम विवाह की संभावना बनती है। शुक्र और मंगल किसी भी भाव में बैठे हों तो प्रेम विवाह योग बनता है। एक बार फिर से, शुक्र और मंगल किसी भी भाव में बैठे हों तो प्रेम विवाह योग बनता है, परंतु इस प्रेम विवाह में वैवाहिक जीवन कष्टपूर्ण रहता है, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि मंगल भी है। सप्तमेश या पंचमेश, सप्तमेश या पंचमेश यदि शुक्र, मंगल या चंद्र के साथ युति बनाए तो प्रेम विवाह होता है। ठीक है, यदि पंचमेश लग्न में हो तो जातक प्रेम को मिशन ही बना लेगा। यदि पंचमेश लग्न में हो तो जातक कहेगा मेरा लाइफ का मिशन ही, सोल मिशन ही प्रेम करना है, प्रेम को ही मिशन बना लेगा। अब लग्न में यदि पहले, चौथे, छठे, सातवें, आठवें, दूसरा और तीसरी राशि हो तो जातक प्रेम विवाह में तत्पर रहता है, प्रेम विवाह में तत्पर रहता है। यदि पंचमेश की बात करें तो पंचमेश यदि भाग्य भाव में हो तो पाप ग्रहों से दृष्ट ना हो, तब प्रेम विवाह की प्रबल संभावना होती है। यदि पाप ग्रह से दृष्ट होंगे पंचमेश तो प्रेम विवाह की संभावना ना के बराबर हो जाएगी, है ना। अब बात करते हैं कुंडली में शुक्र यदि बलवान हो, शुक्र बलवान होना चाहिए तो प्रेम विवाह होता ही होता है। शुक्र यदि सूर्य या मंगल के साथ युति बनाए तो जातक प्रेम में किसी दीवार को महसूस नहीं करेगा, परंतु अत्यधिक ऊर्जा और आत्मविश्वास के कारण भटक भी सकता है, यानी दूसरा फेर भी चल सकता है, है ना। परंतु यदि चंद्रमा बली हो, यहाँ चंद्रमा यदि बली हो, प्रेम विवाह भी हो रहा हो, यानी जातक का मन मजबूत हो, तो जातक एक के साथ ही जुड़ा रहेगा, फिर दूसरे के तरफ नहीं जाएगा, तब ये प्रेम विवाह सफल माना जाएगा, है ना। अब बात करते हैं यदि पंचमेश छठे, आठवें, बारहवें और चौथे भाव में हो तो प्रेम में धोखा और प्रेम की परिणति विवाह में नहीं होती। यानी कि प्रेम तो होगा परंतु प्रेम में धोखा मिलने की संभावना बनी रहती है पूरी पूरी, और प्रेम जो है विवाह में नहीं बदल पाएगा, ठीक है। यदि पंचमेश शत्रु राशिस्थ या शत्रुग्रही हो या उसमें अंश कम हो तो प्रेम में धोखा ही होता है। एक बार फिर से बता देती हूँ, यदि आपको भी महसूस होता है प्रेम तो हमने किया लेकिन हमें धोखा मिल रहा है, तो यदि पंचमेश शत्रु राशिस्थ या शत्रुग्रही हो या उसमें अंश कम हो तो प्रेम में धोखा होता है। सप्तम भाव पर राहु या शनि की दृष्टि पड़ती हो तो अंतरजातीय विवाह का योग बनता है, ठीक है ना। शुभ ग्रह सप्तम भाव या शुक्र के साथ संबंध बना रहा हो तो प्रेम विवाह में सफलता मिलती है। सफलता तभी मिलेगी जब शुभ ग्रह सप्तम भाव या शुक्र के साथ संबंध बना रहा हो तब। अब आगे बात करते हैं प्रेम में असफलता कैसे मिल सकती है, किन ग्रहों के कारण। शुक्र गुरु युति, शुक्र और गुरु की युति प्रेम में विवेक नहीं खोने देती, यानी जातक प्रेम में होने के बावजूद गलत रास्ता नहीं अपनाता, सही मार्ग पर चलता रहता है। उसके प्रेम में वासना कम और प्रेम अधिक होता है। परंतु शुक्र और शनि युति बने शुक्र और शनि युति में संशय या शक के कारण प्रेम में असफलता रहती है। जब शुक्र और शनि की युति बने ना तो डाउट्स आ जाते हैं कि अरे ये तो ठीक नहीं है, वो नहीं है, ये नहीं है, फिर असफलता हो जाती है। कोई ना कोई कारण बन जाता है डाउट के कारण टूटने का। शुक्र और मंगल युति भी जातक को संशयात्मक बनाता है। शुक्र और मंगल की युति, इसके कारण जातक या तो प्रेम में धोखा करता है या धोखा पाता है, ठीक है, ये दोनों ही चीज़ें हैं। तो इस एक तरह से प्रेम में ये पूरी तरह से असफलता हो गई, एक भी पीछे हट गया तो असफल हो गया ना, ये बात है। तो विवाह तक तो बात पहुंची ही नहीं। आगे एक और बात कर देते हैं कि पंचमेश यदि आपका दशम या एकादश भाव में हो, पंचमेश आपका दशम में या एकादश भाव में हो, लेकिन पीड़ित भी ना हो, परंतु पीड़ित ना हो तो प्रेम विवाह का योग बनेगा, ठीक है। हो सकता है आपको ये कुंडली देखनी आती हो तो आप पूरी अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि मैंने क्या-क्या चीज़ें बोली हैं, दिखाई हैं, समझाई हैं, ठीक है। तो ये तो कुछ योग थे, और भी प्रेम विवाह होने के संभावना के योग बनते हैं, ये तो कुछ ही बताए हैं मैंने, तो हो सकता है आपको समझ आ गए होंगे। और अगर अभी भी आपको अपनी कुंडली में जिनसे आप बहुत प्यार करते हैं उन्हीं से शादी करना चाहते हैं लेकिन हो नहीं रहा है, या फिर आपको लग रहा है ये ऐसा कैसा प्रेम है कि ये दूसरे के साथ भी अफेयर चला रहे हैं, या किसी और की तरफ मुड़ गए हैं, या वहाँ पर लड़की देखने लग गए हैं, शादी प्रेम मुझसे और शादी कहीं और कर रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है? उसका रीज़न इन्हीं ग्रहों की वजह से होता है। जैसे सूर्य मंगल युति है और भी चीज़ें मैंने जो अभी बताई उन वजहों से होता है, जो कि पाप ग्रह आ जाते हैं, इस वजह से भी होता है। अब ये पता करना होगा कि आपके प्रेमी के कुंडली में कौन-कौन से ग्रह ऐसे बने हुए हैं कि जिस वजह से वो आपसे विमुख हो रहे हैं, या प्रेम तो है, वो कहते हैं प्रेम है, परंतु विवाह की ओर कह रहे हैं कि नहीं विवाह नहीं हो पाएगा, उसका क्या रीज़न है। तो यदि इस तरह से समस्याएं आपकी आ रही हैं तो आप सही सही जानना चाहते हैं कि विवाह होगा भी या नहीं, और होगा तो सही तरीके से चलेगा कि नहीं। मतलब कई बार ये भी होता है ना, विवाह हो जाए और असफलता होती है, फिर विवाह के बाद लड़ाई झगड़े और दूसरी जगह अफेयर, या आपका या उनका, दूसरी तरफ ध्यान रुझान चला जाता है। तो ऐसा ना हो, अगर ऐसा ही होगा तो पहले ही कुंडली मैच करा के देख लें कि ये प्रेम विवाह तो है, कहीं आगे किसी और से प्रेम ना होने लग जाए। ये कुंडली में ग्रहों के कारण होता है, ठीक है। तो यदि आपको इस तरह से आपने जांच करवानी हो तो आप Love Infinite चैनल में तो आप आ ही गए हैं, नंबर मिला दीजिए eight three zero double seven double eight two four seven. Text message कीजिएगा, हर किसी के कॉल का जवाब देना संभव नहीं हो पाता है। बहुत बहुत धन्यवाद है वीडियो को देखने के लिए। नमस्कार है, आपका दिन शुभ हो, और मैं यही चाहूँगी जिनसे प्रेम करते हैं उन्हीं के साथ आपका विवाह हो, तो ज़रूर आइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद है, नमस्कार।